कोबिड महामारी पर निरंतर पाने के लिए स्वास्ति विभाग के दौरा छेडी कोबिड वैक्सिनेशन की मुही में सोशल डिस्टेंसिंग की धजियां उड़ाई जा रहे हैं क्योंकि कोबिड वैक्सिनेशन सेंटरों के वाहर सैंकडों की तदाद में लोगों के पहुंचन के इंदर बनाए हैं जिनमें गरामिर्ण स्वास्ते किंद्रों में दिनमें 100 और नगर परशित क्षेत्रों में 200 लोगों को वैक्सिनेशन लगाई जा रही है कि सुबा साथ वज़े से बैकिंशनेशन केंद्र में टोकन लेने पहुच गए थे और केंद्र के बाहर लाइन transmit में मास तो पहने हैं लेकिन सोसल सेorders recomm काम ही देखी गई हैं उन्होंने बताए कि किंद्रो के बाहर कई लोग सोसिल से staff लिए जो की गलत बाद है मिनाक्षी है और मैं भी जार रिते हूं और मैं भी सुबर साथ बज़े आई हैं और मेरा पाई साथ बज़े आगया था और आज कुछ लोकली मतलों सारे लोगों ने लगाए हुआ है अज़े आज बज़े आई हूं और मास्क राप करके दो रहे हैं डीसी देश्वता बनिक ने कहा कि वैक्सिनेशन में पूरे देश में हिमाच्र परदेश नंबर वन बना हुआ है और हमिरपूर का स्थान भी परदेश में पहले नंबर प्रहैसे में लोगों को भी परशाचन और स्वास्ति विवाग का भरपूर सहयोग करना चाहिए उन्होंने बताए कि टीका करन के टार्गट से भी जादा टीका करन किया जा रहा है जो की एक सुखत बात है वहीं देश्विता वनिक ने कोवड वैक्सिनेशन केंद्रों में उमर रही बीड पर चिंता भी जाहिर की है और लोगों से अपील की है कि वह वैक्सिनेशन केंद्रों पर सुसर डिस्टेंजिंग को अवश्य अपनाएं अच्छा जो है और इसके चलते जो है फॉर्टी नाइन पॉट्फाइफ प्रतिशक्स जो अबव 18 की पॉपिलेशन है इसके लिए उनको एक बार पहली खुराब वैक्सिनेशन की वह लग चुकी है और जल्द ही जैसे जैसे वो तीन महीने का ताइम पीरिड है जिसमें सेके बार लेनी होती है तो अगर ताइम पी वह भी लोग आगे आके उस वैक्सिनेशन को सेके डोस को लेते हैं तो हम बहुत जल्द काफी संख्या में हमारी जो अबव 18 अडर्ड पॉपिलेशन की संख आप सभी को पता है कि मंडे से जो है सोंबार से हमारे पूरे देश में और प्रदेश में एक अगरापक अभियान जो है अबव 18 पॉपिलेशन की वैक्सिनेशन की वो चल रही है और डिस्ट्रिक हमिरपूर ने फिर से जो है काफी अच्छा प्रदेशन करते हुए हमारी ट आप सबसे गुजारिश है कि इस तरह की अगर हमें कहीं सूचना आती है तो या इस तरह से लोग अगर कोविट के नियमों का पालन नहीं करते तो हमें मजबूरन जो है काफी सफ़ दम ठाने पड़ेंगे ये किसी के लिए भी अच्छी बात नहीं है कि कोई वैक्सिडेशन जो है कोविट से बचने के लिए लगाने आए और भीड़भाड में और सोचल डिस्टेंसिंग का पालन ना करने के कारण कोई और खत्रा जो है बिमारी का म्याता भी आपनोग कृपया जो है भीड़भार जादा ना करे और जब लोग थोड़े जादा मात्रा में कहीं भी अगर पहुंच जाते हैं तो ही अराम से लाइन में लगके सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए ही अपना वैक्सिनेशन करना है और